हेलो गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से अपने phonepe में दो bank account को लिंक कर सकते हैं। साथ में अगर आपके नंबर पे कोई phonepe से पैसा भेजेगा, वो पैसा आपके किस bank account में आएगा, ये भी आपको कंप्लीट जानकारी इसी वीडियो में देने वाला हूं। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जब आप अपने phonepe में लॉगिन करके ओपन करेंगे तो उसका जो इंटरफेस है कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। तो उसके बाद से आप अपने phonepe में bank account को लिंक करने के लिए सबसे पहले अपने प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ से प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद से अगर अपने phonepe में कोई भी bank account को लिंक नहीं किए होंगे तो यहाँ पे आपको ऐड bank account का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इस पर आप क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद से जो नेक्स्ट पेज है कुछ इस प्रकार से आ जाएगा। तो उसके बाद से जिस भी नंबर से अपने phonepe में लॉगिन किए होंगे वो नंबर यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। तो अपने phonepe में bank account को लिंक करने के लिए ये नंबर आपके बैंक में भी लिंक होना चाहिए, तभी आप उसमें आप अपने bank account को लिंक कर पाएंगे। यानी कि जो भी आपका bank account में नंबर लिंक है उसी नंबर से आपको phonepe में लॉगिन करना है। तो आपके द्वारा जिस भी नंबर से phonepe में लॉगिन किया गया है उसी नंबर से जो bank account link है तो उसको यहाँ से आप सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे आपको लगभग सभी बैंक देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ से जिस भी बैंक में आपका अकाउंट है उस बैंक को यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। मेरा जो अकाउंट है वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में है, जो कि यहाँ पे सबसे ऊपर में ही आ रहा है। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ। तो इस पर क्लिक करने के बाद से ये मेरा मोबाइल नंबर इस बैंक में लिंक है या नहीं है चेक किया जाएगा, तब तक आप वेट करेंगे। वेट करने के बाद से सक्सेसफुली जो आपका bank account है आपके phonepe से लिंक कर दिया जाएगा। अगर उसी बैंक में और भी आपके अकाउंट है जो कि सेम नंबर से लिंक है तो यहाँ पे आपको सभी bank account के जो लिस्ट है यहाँ पे आ जाएगी, जिसको आप प्रोसेस टू ऐड क्लिक करके उसे ऐड कर सकते हैं। उसके बाद से यहाँ पे आपको सेट पिन का ऑप्शन मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप अपने यूपीआई पिन को सेट कर सकते हैं। सेट करने के बाद से आप डन पे क्लिक करेंगे। डन पे क्लिक करने के बाद से सक्सेसफुली जो आपका bank account है आपके phonepe में लिंक हो जाएगा। सेम इसी प्रकार से दूसरा bank account को लिंक करने के लिए यहाँ से आप थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे। स्क्रॉल करने के बाद से यहाँ से आपको दोबारा से ऐड bank account का ऑप्शन आ जाएगा, तो इस पे आप क्लिक करेंगे। तो जैसे ही इस पे आप क्लिक करते हैं तो दोबारा से आपको ये पेज ओपन हो जाएगा। तो जिस भी बैंक में आपका दूसरा एक उस बैंक को यहाँ से आप सिलेक्ट कर लेंगे, या फिर यहाँ से सर्च बाय नेम पे क्लिक करके उस बैंक को आप सर्च कर लेंगे। तो चलिए मैं यहाँ से अपना जो दूसरा bank account है उसे सर्च कर लेता हूँ।
तो मेरा जो दूसरा bank account है वो इंडस इंड में है, तो मैं यहाँ से इंडस इंड को सर्च कर लेता हूँ। सर्च करने के बाद से यहाँ पे मेरा बैंक आ चुका है, तो मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो बैंक को सिलेक्ट करने के बाद से यहाँ से आपको दोबारा से चेक इन किया जाएगा कि ये नंबर आपका लिंक है या नहीं इस बैंक में। उसके बाद से अगर लिंक होगा तो उसके बाद से सक्सेसफुली यहाँ से आपका bank account आपके phonepe में लिंक हो जाएगा। उसके बाद से इसमें भी आपको यहाँ से सेट पिन का ऑप्शन मिल जाएगा, तो इस पर क्लिक करके आप अपने यूपीआई पिन को सेट कर सकते हैं। उसके बाद से आप डन पे क्लिक करेंगे। डन पे क्लिक करने के बाद से यहाँ से जो आपका दूसरा bank account है यहाँ से आपका लिंक हो जाएगा। तो यहाँ से आप देख पा रहे हैं कि मेरा यहाँ पे दोनों bank account link हो चुका है। सो इस प्रकार से आप अपने phonepe में दो bank account को लिंक कर सकते हैं। अगर आपका और भी bank account है और इसी नंबर से लिंक है तो सेम प्रोसेस से आप और भी bank account को अपने phonepe से लिंक कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं कि अगर आपके नंबर पे कोई phonepe से पैसा भेजेगा वो पैसा आपके किस bank account में आएगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं कि मेरे इस स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अकाउंट पे प्राइमरी लिखा है। तो अगर मेरे नंबर पे कोई phonepe से पैसा भेजेगा वो मेरा पैसा इसी स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के अकाउंट में आएगा। यानी कि जिस भी आपके अकाउंट पे प्राइमरी लिखा होगा उसी bank account में आपका जो पैसा है आएगा। अब बात कर लेते हैं इसे चेंज करके दूसरे bank account को कैसे प्राइमरी कर सकते हैं। तो इसके लिए जिस भी bank account को आप प्राइमरी करना चाहते हैं उस bank account पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद से यहाँ पे सबसे ऊपर में सेट एज प्राइमरी का ऑप्शन मिल जाएगा। तो इसको प्राइमरी सेट करने के लिए यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद से यहाँ से आप डिफ़ॉल्ट bank account change करना चाहते हैं इसका कंफर्मेशन देंगे और कंफर्म करने के बाद से यहाँ से आपको ग्रीन टिक लग जाएगा। उसके बाद से आप बैक कर लेंगे। बैक करने के बाद से यहाँ से आप देख पा रहे हैं कि जो प्राइमरी अकाउंट है यहाँ से चेंज हो चुका है। सो इस प्रकार से आप अपने अकॉर्डिंग जो प्राइमरी अकाउंट है सेट कर सकते हैं। I hope आप समझ चुके होंगे कि आप किस तरीके से अपने phonepe में दो bank account को लिंक कर सकते हैं और अपने अनुसार प्राइमरी अकाउंट सेट कर सकते हैं। अगर ये वीडियो आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए और इसी तरीके के और भी हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। तो चलिए मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।